कैसे आप लोग आई होप आप सब अच्छे होंगे आज मैं इस लुक को क्रियेट करने वाली हूँ आपको टाइटल पढ़के पता चल गया होगा आज मैं क्रियेट करने वाली हूँ बहुत ही सिंपल सा कॉलेज मेक अप लुक जो बहुत ही अफ़रडबल प्रोडिक्ट के में जरूर बताएगा अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आयो तो मेरे चैनल कोस्प्सक्राइब भी जरूर कीज़ेगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं मेक अप करने से पहले सबसे पहले आपको अच्छे से वाश कर लेना है मैंने फेस को वाश कर लिया था कोई आप अपन तोनर नहीं है आपके पास तो रोज वाटर जरूर यूज़ कीज़े दोस्तो अपने स्किन को टोन करना बहुत ज़ादा जरूरी होता है क्योंकि टोनर यूज़ करने से आपके स्किन का पी एच लेवल को मिनिमाइज करता है तो उसके बाद आपे यूज़ करना है को भी एक्स्ट्रा ड्राय स्किन है या फिर कॉंबिनिशन स्किन है तो आप इसे यूज कर सकते हो और इसके बाद जो मैं मेक अप यूज करूंगी दोस्तों बहुत ही सिंपल से प्रॉडिक्ट के साथ यूज करने वाली हो इस मेक अप लुक को और उसके बाद इस तो कॉलेज जाना हैं तो दूप में जाएंगे तो इस सबसे जादा जरूर है संस्क्रीन लगाना हमें कॉलेज जाएं या फिर घर पर रहें आपको संस्क्रीन जरूर यूज करनी चाहिए जो कि हमारे स्किन को यूवी रेस से प्रोटेक्ट करता है हमारी स्किन को खराब नहीं होने दिता है तो जब भी हम makeup करें उससे पहले आपको ये sunscreen अपने face पे ज़रूर apply करनी है face के साथ साथ आपको neck area पे भी apply करनी है कोई भी आप product यूज़ करें आप neck area को छोड़े ना क्यूंकि आपको दोनो face और neck even लगना चाहिए उसके बाद इस makeup look को हम create करेंगे cc cream से यह lact me की 9 to 5 cc cream है इसका shade है 03 आप अपने shade की according ले सकते हो आपके पास अगर BB cream है आप वो से भी use कर सकते हो तो मैं इस makeup look को create कर रही हूँ cc cream से तो मैं इसे cc cream को dot dot करते हुए पूरे अपने face पे अच्छे से apply कर लोंगी और every face पे पूरा apply कर लोंगे और apply करने के बाद इसे आपको blend करना है blend करने के लिए आप हात का भी youse कर सकते हो या फिर beauty blender का भी use कर सकते हो तो मैं इस beauty blender को पहले तोड़ा सा wet कर लिया था थोड़ा से गीला कर लिया था इसको नचोडने के बाद मेने इसको अच्छे से blend किया है आप याद रखें कभी भी कोई भी base आप लगाएं चाहे foundation लगाएं ये CC cream लगाएं ये BB cream लगाएं कभी भी आपको beauty blender के साथ जो blend करते हो उसको drag नहीं करना है इस तरीके से डब-डब करते हुए आपको अपने मेकप को अच्छे से ब्लैंड करना है जिस तरीके से मैं कर रही हूँ आप देख सकते हो नेक एर्या पर आप इस तरीके से कर रही हूँ, मैं इस तरीके से आप कर सकते हो, लेकिन If you drag first नो ही उपस्वर्दु आप जो lefty with a liegen? तो इस तरीके साब देख सकते हो, मैंने अच्छे से पूरे बेस को सैट कर लिया है, पूरे बेस सीसी क्री अपने फेस पर लगा लिया है, उसकी बाद मैं यूज करूंगी यहां पर कंसिलर, कंसिलर अगर आपके डार सरकल्स हैं, पिंग्मेंटेशन हैं, डार्क स्पोर्ट्स तो वहां आप लगा सकते हो, आपको कॉलेज आ रहे हो, तो जादा मेकप नहीं करना है, बट जहां आपको जरूरत है, अपने पिंग्मेंटेशन, डार्क स्पोर्ट, इनको हाइड करना तो जरूरी है, क्योंकि उसके बिना फिर अच्छा नहीं लगता है, तो बस जहां-ज जरूर अच्छा लगेगा, और मेकप लूग कैसा लग रहा है, कि आपको पसंद आ रहा है, कि नहीं मुझे कमेंट करके जरूर बतायेगा, उसके बाद मैं यहां पे लिए फेस पाउडर, मेरे पास यहां पर फिटमी का फेस पाउडर है, जिससे मैं अपने पूरे मेकप औ आइब्रो फिलिंग, आइब्रो के लिए मैंने ब्राउन पैंसिल का यूज किया है, दूस्तों आप यह ज़रूर याद रखें जब भी आप ब्लैक कलर से आइब्रो फिल ना करें, क्योंकि ब्लैक से जब भी हम फिल करते हैं, तो एकदम नाच्रल नहीं लगती है, ऐसे आर यहां पर मेरे परास है मैवलिन का काजल, काजल मैं यूज कर रही हूँ, इस काजल को हम थोड़ा सा बोल बनाएंगे, क्योंकि कॉलेज जा रहे हैं, कॉलेज में काजल मेरे जैसे लोगों को तो बहुत जादा पसंद है, आपको पसंद है के नहीं मुझे कमेंड करके जरू यहां पर मैं ब्लू एवन का ऐलाइनर यूज कर रही हूँ, लिक्विड लाइनर में लगा रही हूँ, क्योंकि मैंने स्टार्टिंग से लिक्विड लाइनर लगाया है, तो मुझे इसी में कमफोर्टिबल होता है, और अगर आप चाहो तो पैंसिल लाइनर आप लगाना मुझे कमेंट करके जरूर बताएगा, और उसके बाद में यूज कर रही हूँ, मशकारा आपके आई लाइस को करने कले होता है, जो काफी आपकी आइस बहुत जादा सुन्दर लगती है, और उसके बाद में सादा कुछ नहीं करूंगी, बस उसके बाद मैं लगा लिब स्टिक नहीं है, यह भी लूँ यह लिब गलाश है May 27 दोर आपके लेखे भी उष्टे का में करूंगी, यह लिब ब्लाश है यह बहुत अच्छा घ्र एका नाच्रल और शचारा चेमें है, बहुत अच्छा भी लिश्चा कि मैं लगा है और युज़ लंगी दोर के पास नहीं है तो हाथ के हलों में अच्छा कर सिती ब्लेश बिलाब कनी60 भाट इस तरीके क्लिта जाता भात गालो पर लगना टेए द्वाशा मैं और एफ क्लीज गरल हो सेंग फिसके लाज़ तो पस कि बिन्दी लगाना परसन्त जेए तो आप बिंदी लगा लीजिए मैं married हूँ तो इसलिए मैंने बिंदी लगा ली है और यह make-up look complete है और अगर आप बाल खोलना चाहे तो बाल बानना चाहे तो बाल भी बान सकते हो तो यह रहा मेरा final look दोस्तो कैसा लगा मुझे comment करके जरूर बताएगा और अगर आप college में इस तरीके से clutcher लगाओ वो भी अच्छा लगता है इस तरीके से भी आप clutcher लगा के आप थोड़े से बाल आगे से friend से निकाल दीजिए और यह भी बहुत जादा stylish लगता है तो look कैसा लगा मुझे comment करके जरूर बताएगा और बाताएगा बाता है और अबाई